हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष टॉपिक प्रस्तुत हुआ है, कई मानने में काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम व्यू से। ठीक है, इसमें हम हर एक बात पे विस्तार पर चर्चा करेंगे और वो सारे जो है पहलू पर विचार करेंगे जो अब तक अछूता था। तो चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। कि मध्ययुगीन यूरोप में प्रचलित सामंतवाद की प्रमुख कमियों पर चर्चा करें। कि मध्ययुगीन यूरोप में प्रचलित सामंतवाद जो थी उसमें क्या-क्या कमियां थी और क्या बात थी, तो इसको बारे में आपने यहाँ पर एनालाइज करना है कि मध्य युगीन यूरोप में प्रचलित सामंतवाद की प्रमुख कमियां पर हमने चर्चा करना है। काफ़ी महत्व रखता है कि मध्ययुगीन यूरोप में प्रचलित सामंतवाद की प्रमुख कमियां इस प्रकार थी। देखा जाए तो इसने देश को सामंतों को स्वामित्व वाली छोटी-छोटी जागीरों में विभाजित कर दिया था। इसने देश के सामंतों को स्वामित्व वाले छोटी-छोटी जागीरों में विभाजित कर दिया था और वो सब स्वार्थी थे, सारे के सारे सेल्फिश थे, स्वार्थी थे। उन्होंने अपने बारे में अधिक चिंता की और समग्र रूप से देश के हितों की अनदेखी की। यही तो कहते हैं दुनिया में सबसे बड़ी कमियां हैं। इंसान स्वार्थी है, वो स्वयं के बारे में सोचता है, दूसरे के बारे में नहीं सोचता है। आज भी देखिए हर क्षेत्र में देखा जाए तो आपको ऐसे लोग मिल जाते हैं जो सिर्फ स्वयं के बारे में सोचते हैं, और जो स्वयं के बारे में सोचते हैं उसका ना तो देश अच्छा होता है ना उसका प्रगति अच्छा होता है। क्योंकि हम जो दूसरे के बारे में सोचते हैं वही ज़िंदगी में कामयाब भी होता है। बेशक उसको स्टार्टिंग में कोई इसको ना चाहे ना पसंद करे, लेकिन जो दूसरे की भलाई करता है उसका सदैव ही कहीं कोई ना कोई रूप में भलाई होती ही रहती है। लेकिन इस समय देखा जाए तो कमियां यही थी कि जागीरों में विभाजित कर दिया गया था, वो स्वार्थी थे, उन्होंने अपने बारे में अधिक चिंता किया, देश के हितों की अनदेखी की। अंत समानतावाद ने राष्ट्रीय एकता को आघात पहुंचा दिया। समानतावाद ने राष्ट्रवाद की एकता को जो है आघात पहुंचाया। कहते हैं केंद्र सरकार बहुत कमजोर हो गई और समानता अधिक अधिक शक्तिशाली एवं सर्वोच्च हो गई। जागीरदारों ने राजा के आदेश का अवहेलना करना शुरू कर दिया, क्योंकि उसके पास सब कुछ था। राजा का जो है बातों को ना मानना उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी, यानी राजाओं को जो है अवहेलना करना आम बात हो गई थी, वो भी जमींदारों के द्वारा। राजा सेना और धन दोनों के लिए पूरी तरह से सामंतों पर निर्भर था। राजा जो था धन और सेना सारे के सारे सामंतों पर ही निर्भर था।
क्योंकि समान, समांत जो थे उस समय अधिक शक्तिशाली हो गए थे और राजा की बातों का अनदेखी करने लग गए थे। कभी कभी वो अपनी स्वतंत्रता का दावा करते थे और राजा उन पर नियंत्रण नहीं रख पा रहे थे। तो जनरल सी बात है, जहाँ राजा अपने प्रजा पर नियंत्रण न रख सके, वो राज्य चलने वाला कभी नहीं हो सकता है। कहते हैं, राजा और प्रजा का सबसे महत्वपूर्ण रिश्ता होता है, जिसको दोनों को निभाना चाहिए और दोनों को जो है सच्चे निष्ठा से आगे बढ़ाना चाहिए। अगर दोनों में कोई भी गलत होता है तो कभी भी जो है राज्य नहीं चल पाता है, चाहे वो आज का समय हो, चाहे पुरातन समय हो। जनता बड़े चाव से अपने मंत्रियों को चुनते हैं और मंत्रियों का यह फर्ज होता है कि वो समय समय पर जनता की जो है बातों का अनुसरण करे, उनकी मुसीबतों को सुने। लेकिन आज नहीं ऐसा है। आज तो कहते हैं एक बार हमें मिल जाए पद, उसके बाद कहाँ गई जनता, सोचने की ज़रूरत नहीं होती है मंत्रियों को। आज मैंने देखा है, जब जनता कहते हैं जब जनता चलती है रोडों पर तो कोई देखभाल जो रोडों का नहीं होता है, लेकिन जैसे मंत्री जी के आगमन का सूचना मिलती है, सारे रोड दुल्हनों की तरह सजा देती हैं। तो कैसी लीला है यहाँ पर। अरे भाई, जब मंत्रियों के लिए सजाना है तो आम जनता से क्यों लेते हो टैक्स? मंत्री जी से लिया करो। आपकी इसे चलपुसली बढ़ती है ना, इसे आप मंत्री के सामने उठ जाते हो, लेकिन मंत्री का क्या नॉलेज नहीं है कि अभी भी बनाई गई, अभी भी सब तैयार किया गया है। तो मंत्री जी भी ऐसे हैं और उनके शिष्य भी ऐसे हैं। मर तो आम जनता रही है और यही होता है हमेशा, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। आज हम स्वतंत्र हैं, डेमोक्रेसी कंट्री में बिलोंग करते हैं, हम जो है आधुनिक युग में भी है, तो इन सब होते हुए ऐसा होना सही नहीं है। इसके कारण जनता को आज जागना पड़ेगा और लोगों को आज समझना पड़ेगा। उसके पश्चात आता है समानतावाद के विद्रोह और युद्धों से बढ़ावा दिया। समानतावाद ने विद्रोह और युद्धों को काफ़ी बढ़ावा दिया, क्योंकि समानतावाद के कारण जो है जमींदार अपने आप को जो है उच्च समझने लग गए थे, जिसके कारण विद्रोह और युद्धों का जो है बढ़ावा हुआ। राजाओं की शक्ति दिन पर दिन बढ़ती जा रही थी तथा राजा अधिक अधिक निर्बल होते जा रहे थे। देखा जाए तो राजाओं की शक्ति दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही थी, लेकिन राजा अधिकार निर्बल होते भी जा रहे थे। कई क्षेत्रों में राजा बहुत पावरफुल बन गए थे, तो कई क्षेत्रों में राजा जो थे निर्बल होते चले जा रहे थे। इसे सरदारों में विद्रोह प्रवृत्ति बढ़ा मिला, क्योंकि देखिए उस समय सरदारों के अंदर जो है था छोटे छोटे राज्य संरक्षित थी। जब राजा कमजोर होता है तो वहाँ पर जो राज्य करने वाले छोटे छोटे सरदार होते हैं अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर लेते हैं और राजा की बातों को अवहेलना करने लग जाते हैं। सरदार नई जमीनों पाने के लिए भी इच्छुक थे। अंततः उन्होंने निरंतर युद्ध होता ही रहता था। सरदार चाहते थे कि उनकी और भी जो है सीमा बढ़े और वो अपने आप को राजा के सपने देखने लग गए। तो राजा सपना तभी सच होता है जब राजाओं को हराना होता है। तो ये सरदारें करने लग गए, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात रहता है। इसे शांति और सुरक्षा को नष्ट कर दिया और समाज में रखता का और भ्रम पैदा हो गई, यानी सुरक्षा और शांति जो है पूरी तरह से नष्ट हो गया और समाज में अराजकता का बोलबाला बढ़ गया। कहते हैं दोषपूर्ण सैन्य संगठन के समानतावाद जिम्मेदार था। दोषपूर्ण सैन्य संगठन, कोई भी देश को चलाने के लिए सैन्य संगठन काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, लेकिन यहाँ पर सैन्य संगठन जो थी दोषपूर्ण थी। प्रत्येक स्वार्थ स्वामी ने अपने सेना को अपने ढंग से संगठित किया और राष्ट्र संकट के परिणाम स्वरूप उनके हथियार और प्रकाश व्यवस्था के तरीकों भी विभिन्न हो गए। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है कि राष्ट्रीय संकट के परिणाम स्वरूप उनके हथियार और प्रकाश व्यवस्था के तरीके भी विभिन्न हो गए। समानतावाद के कारण न्याय का जो है कुप्रबंधन हुआ और प्रत्येक स्वामी का अपना न्याय और कानून था। उन्होंने मामलों का फैसला किया और लोगों को एक ही अपराध के लिए दंड भी किया जो संपत्ति से संपत्ति तक भिन्न था। यानी देखा जाए तो एक ही अपराध के लिए अलग अलग दंड देना इस समय की सबसे बड़ी जो है कुरीतियों में से एक नीतियाँ मानी जा सकती है, क्योंकि कहते हैं अपराध अलग और सजा एक संभव नहीं थी। और इन सब कारणों से जो है यहाँ पर इन सब कमियाँ थी, जो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात रखता है। तो इसी के साथ हमारा क्वेश्चन खत्म हो जाता है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। अगला क्वेश्चन और भी महत्वपूर्ण है, तो आप बने रहे Tripan study centre के साथ और सारे वीडियो ध्यान से देखें, ध्यान से समझें। अगर आप सारे वीडियो ध्यान से समझ लेते हो, देख लेते हो, तो संभवतः है कि आपको ये पूरा चैप्टर ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और देखने के लिए सबसे बड़ी बात होती है कि कभी भी स्किप करके ना देखें, हमेशा देखें, तो कंटिन्यू देखें या कहते हैं पूरा वीडियो देखिए, वीडियो को बढ़ा बढ़ा के ना देखें, इससे वीडियो की गुणवत्ता खराब होती है, आपको बहुत बातें अधूरी रह जाती है और ये महत्वपूर्ण बात है, ठीक है। दोस्तों जितना हो सके शेयर की भावना भी आपके मन से जाना नहीं चाहिए, क्योंकि शेयर है तो ही दूसरे बच्चे के लिए केयर है, अगर शेयर नहीं कीजिएगा तो केयर नहीं होगा। एक बात ज़िंदगी में हमेशा याद रखना, आप अपना कर्म करो। कहते हैं दूसरे ने कोई देखा चाहे ना देखा, इग्नोर किया, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। आपने कर्म अच्छा किया, कहते हैं अच्छे कर्म करना ही मनुष्य का ही मनुष्य का परिचालक होती है। जो अच्छे कर्म करते हैं जीवन उनका ही सफल होता है। हम इस दुनिया में क्या लेके जाएंगे और क्या लेना है किसी को मालूम नहीं है। कहते हैं बड़े से बड़े मंत्री हो, बड़े से साहूकार हो, बड़े बड़े से इंडस्ट्रियलाइजेशन वाले व्यक्ति हो, सबने धरती से कुछ लेके नहीं जाना है। लेकिन एक बात जो हमेशा रहती है कि किसी की मदद, किसी की बातें हमेशा ज़िंदगी में कुछ ना कुछ याद रहती ही रहती है। और ये हेल्प के थ्रू आपको भी दूसरे बच्चा याद कर सकता है कि जीवन के कोई भी पड़ाव में कि हाँ मुझे किसी बच्चे ने शेयर करके मुझे कुछ वीडियो पहुंचाया जो मुझे एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण हो गया। चलिए ये तो आपकी विचार है। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको प्राप्त होता रहे, तो जनरल सी बात दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कीजिएगा तो अभी जो है अगले नोटिफिकेशन मिलेगा। और आपको पता ही भी होगा कि Tripan हंड्रेड एट क्लास से लेकर एम ए तक के लिए महत्वपूर्ण चैनल है, यहाँ पर सारे वीडियो देखो भी उपलब्ध है। तो सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।